नमस्कार दोस्तों, TechnicalUnnat यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। और आज के इस वीडियो पे मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप ये चेक कर सकते हो कि आपका Aadhar card किस नंबर से लिंक है। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों अगर आप ये चीज़ जानना चाहते हो तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहना। अगर आप इस वीडियो के किसी भी पार्ट को स्किप करते हो तो आपको समझने में दिक्कत हो सकती है। तो चलिए अब बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो को शुरू करते हैं। सो let's start. तो दोस्तों इसके लिए आपको अपने फ़ोन पे कोई सा भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। मैं आपको प्रीफर करूंगा कि आप क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लीजिएगा। तो जैसे आप क्रोम ब्राउज़र को ओपन करोगे तो यहाँ पे आपके पास एक सर्च बार आता है, तो उस पर आपको सर्च करना है UIDAI। जी हाँ दोस्तों, UIDAI। और दोस्तों ये जो वेबसाइट है ऑफिशियल वेबसाइट है, ये गवर्नमेंट की तरफ से ऑफिशियल वेबसाइट है। तो दोस्तों जैसे आप इस वेबसाइट पे आते हो तो आपके पास यहाँ पे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है। तो आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है, then आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आधार सर्विस का। तो यहाँ पे आपके पास एक ऑप्शन आता है वेरीफाई एन आधार नंबर, तो आपको इस पे टैप करना है। तो वेरीफाई एन आधार नंबर पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपके पास एक ऑप्शन आता है इंटर 12 डिजिट आधार नंबर। तो यहाँ पे हम अपना आधार नंबर एंटर कर देते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे आधार नंबर दे दिया है, आप अपना आधार नंबर दे दीजिएगा। Then यहाँ पे आपके पास एक आता है कैप्चा वेरिफिकेशन। तो नीचे आपको एक कैप्चा मिल जाएगा, उसको आपको यहाँ पे मतलब एंटर करना है। तो दोस्तों कैप्चा डालने के बाद आपके पास यहाँ पे एक ऑप्शन आता है प्रोसीड टू वेरीफाई, तो आपको इस पे टैप करना है। इस पे टैप करने के बाद दोस्तों आपके पास यहाँ पे आपका आधार नंबर आ जाएगा। यहाँ पे दे, दे, देख सकते हो दोस्तों लिखा रहा है आधार वेरिफिकेशन कंप्लीटेड। और यहाँ पे आपके पास नीचे एक ऑप्शन आ जा रहा है मोबाइल नंबर। तो आप यहाँ पे देख सकते हो मेरा मोबाइल नंबर ये वाला है। और दोस्तों यहाँ पे जेंडर, स्टेट, एज बैंड भी यहाँ पे है। तो दोस्तों आप ऐसे ही अपने Aadhar card का मतलब देख सकते हो कि कौन सा नंबर लिंक है। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे वीडियोस अपलोड करते रहता हूँ। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए Take care and Bye.